नमस्कार दोस्तों, welcome back to civil outlook. तो आज हम करने वाले हैं प्रोजेक्शन के टॉप 25 क्वेश्चन। मैंने इससे पहले आपको एक लेक्चर बताया था प्रोजेक्शन का, इससे पहले आपको वो लेक्चर देखना प्रोजेक्शन का जिसमें आपके सारे बेसिक्स क्लियर हो जाएं। ओके, उसके बाद आपको ये लेक्चर देखना जिसमें हम लोग 25 क्वेश्चन कराएंगे प्रोजेक्शन के, ठीक है। और आगे अगर टाइम मिलता है तो ड्राइंग के भी जो आपकी डिमांड आ रही है ड्राइंग के क्वेश्चन और अदर जो सब्जेक्ट्स हैं उनके भी आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। ओके, तो पहले बात करते हैं हम लोग वन बाय वन क्वेश्चन की और हर एक क्वेश्चन को डिटेल में सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, एक एक पॉइंट को समझना बारीकी से, ओके, वरना आपको डाउट बहुत आएंगे। हर एक पॉइंट को देखना है, एक ही कॉन्सेप्ट लगना हर एक क्वेश्चन में, सबको एक ही तरीके से समझना है। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, in orthographic projection the X Y line is called. ठीक है, Orthographic projection होता है जो आपका इस तरह, ठीक है, ये Orthographic projection होता है आपका। ओके, तो यहाँ पे ये होता है वीपी यानी वर्टिकल प्लेन, ये होता है एचपी यानी हॉरिजॉन्टल प्लेन, और ये जो लाइन होती है ये होती है एक्स वाई। ठीक है, ये पूरी जो लाइन होती है ये वाली, ये होती है एक्स वाई, यानी कि इसे बोलते हैं हम लोग रेफरेंस लाइन। क्या बोलते हैं? Reference line. और इन दोनों प्लेन को बोलते हैं हम लोग प्रिंसिपल प्लेन। तो एक्स वाई लाइन को क्या बोलते हैं हम लोग? रेफरेंस लाइन, यानी कि option number A is the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, in orthographic projection the projectors are assumed to be. तो मैंने आपको बताया था कि हम लोग दो टाइप के प्रोजेक्शन पे बात करते हैं। एक होता है आपका पैरेलल प्रोजेक्शन, एक होता है पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन। पैरेलल में लाइंस पैरेलल होती है, पर्सपेक्टिव में लाइन डाइवर्जिंग होती है, ठीक है। और इसी के एक टाइप है हमारा ऑर्थोग्राफिक, यानी कि ऑर्थोग्राफिक में भी लाइंस क्या होती हैं, पैरेलल होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका B the right answer, parallel to each other. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, the side view of an object is obtain on. देखिए आपका अगर मैं बनाऊं तो ये आपका फ्रंट व्यू है, ठीक है, ये आपका बॉट टॉप व्यू है, ये आपका साइड व्यू, ये थ्री प्लेन बना दिए, ठीक है। एक प्लेन ये हो गया, एक प्लेन ये हो गया और एक प्लेन ये हो गया, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ से यहाँ से देखेंगे तो हमारा टॉप व्यू बनेगा, इसको एलिवेशन वो साइड सॉरी अगर हम लोग यहाँ सामने से देखेंगे तो ये बनेगा हमारा फ्रंट व्यू, जिसको हम लोग एलिवेशन बोलते हैं। ऊपर से देखेंगे तो बॉटम व्यू बनेगा, और इस साइड से देखेंगे तो हमारा साइड व्यू बनेगा। और साइड व्यू किस प्लेन पे बनता है? इस प्लेन पे बनता है। इस प्लेन को क्या बोलते हैं हम लोग? प्रोफाइल प्लेन बोलते हैं। इस प्लेन को क्या बोलते हैं हम लोग? वर्टिकल प्लेन बोलते हैं। इस प्लेन को क्या बोलते हैं हम लोग? हॉरिजॉन्टल प्लेन बोलते हैं। तो साइड व्यू किस प्लेन पे बनता है? प्रोफाइल प्लेन पे बनता है, यानी कि option number D the right answer, profile plane. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, minimum number of orthographic views necessary to show length, width and height of an object. ठीक है, अगर मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में बात करूँ, आपका first angle projection की बात करूँ अगर मैं, ठीक है, तो वो इस तरह होता है कुछ, ओके, ठीक है, ये होता है आपका। और यहाँ पे हम लोग बात करें तो आपको क्या चाहिए, लेंथ, विड्थ एंड हाइट। अगर मैं आपको ऑब्जेक्ट मान लूँ इस तरह आपका ये कोई प्लेन है, ठीक है, अब ऊपर से देखूंगा तो मुझे इसकी ये लाइन दिखेगी कि विड्थ से दिखेगी, ठीक है, और अगर लेंथ की बात करूँ तो फ्रंट से देखूंगा तो मुझे इसकी लेंथ दिख जाएगी और हाइट भी दिख जाएगी, दोनों दिख जाएगी। नहीं, विड्थ की बात करूँ तो ऊपर से देखना पड़ेगा, यानी कि मुझे दो व्यू की ज़रूरत पड़ेगी, एक आपका टॉप व्यू एक फ्रंट व्यू, यानी कि दो व्यूज़ की ज़रूरत पड़ेगी। कितने व्यूज़ की? दो, यानी कि option number C the right answer. Okay, two. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, the top view of an object should be drawn. देखिए टॉप व्यू ऑब्जेक्ट का कहाँ पे ड्रॉ होगा, तो अगर हम लोग बात करें, ये हमारा प्रोजेक्शन होता है, ठीक है, क्वाड्रेंट होता है हमारा ये टॉप व्यू, यानी कि टॉप से आप देख रहे हो तो एक यहाँ पे दिखेगा, एक यहाँ पे दिखेगा, ठीक है, टॉप से। और इसको हम लोग क्लॉकवाइज घुमाते हैं, इस तरह रोटेट करते हैं, यानी कि टॉप व्यू हमारा ये तो हमारा फ्रंट व्यू होगा, इधर से या उधर से दोनों से फ्रंट व्यू होगा, और टॉप व्यू ये वाला इसके नीचे बनेगा हमारा, जो सॉरी ये फ्रंट व्यू होगा, ठीक है, और जो हमारा टॉप व्यू है वो फ्रंट व्यू के नीचे बनेगा यहाँ पे, और यहाँ पे फ्रंट व्यू के ऊपर बनेगा, ठीक है। तो दो केस हो सकते हैं, या फिर नीचे बनेगा फ्रंट व्यू के या फिर ऊपर बनेगा, ठीक है, यानी कि बिलो और अबव द फ्रंट व्यू, यानी कि option number B the right answer. Okay, क्योंकि ये रोटेट होगा तो ये वाला पोर्शन नीचे चला जाएगा, और ये रोटेट होगा तो ये वाला पोर्शन ऊपर चला जाएगा, यानी कि बी बिलो और above the front view. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, for orthographic projection method BIS recommends the following projection. तो बीआईएस कौन सा रिकमेंड करता है हमारा, first angle projection, यानी कि आपका option number A the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, अगला क्वेश्चन है, for the given top view and front view orthographic projection identify the correct pictorial view. ठीक है, यानी कि पिक्टोरियल व्यू क्या होगा, ठीक है, ये टॉप व्यू है हमारा और ये हमारा फ्रंट व्यू है, ठीक है। हम लोग एलिवेशन को देखते हैं, ठीक है, जिससे हमारा क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएगा। फर्स्ट को देखते हैं एलिवेशन को, तो यहाँ पे क्रॉस बनना है, लेकिन यहाँ पे क्रॉस नहीं बनेगा, यहाँ पे एक लाइन जानी चाहिए थी वो नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं है। इसको देखेंगे तो ये बन रहा है क्रॉस, ठीक है, लेकिन ये वाली लाइन इसमें नहीं है, यानी कि ये भी आंसर नहीं है।
डी को देखते हैं तो ये क्रॉस तो बन रहेगा, ठीक है, क्रॉस ये वाला कंप्लीट नहीं बन रहा, ठीक है, ये वाला क्रॉस हमारा कंप्लीट नहीं बन रहा, देखिए ये वाला बन रहा है लेकिन ये वाला यहाँ पे नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं है। इसको देखते हैं तो ये वाला और ये वाला दोनों क्रॉस कंप्लीट बन रहे हैं, ठीक है, ओके। और टॉप व्यू से देखें तो एक ये ब्लॉक बन जाएगा और एक ये ब्लॉक बन जाएगा, यानी कि option number C the right answer. Okay, ये हमारा टॉप व्यू है, ये हमारा फ्रंट व्यू है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The line joining the front and top view of a, of a point is called. तो जो टॉप व्यू फ्रंट व्यू को ज्वाइन करते हैं उन लाइन्स को बोलते हैं हम लोग प्रोजेक्टर्स। क्या बोलते हैं? प्रोजेक्टर्स, यानी कि option number B the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, a point is 30 mm below HP and 40 mm behind VP, its top view is. देखिए पहले आपको ये ड्रॉ करना है, ठीक है, अगर आपको प्रैक्टिस है तो ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन स्टार्टिंग में अगर आप बहुत टाइम बाद पढ़ रहे हैं इन टॉपिक्स को तो आपको इनको ड्रॉ करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। 30 mm बिलो एच पी आप इमेजिन करके भी कर सकते हैं, 30 mm बिलो एच पी यानी कि यहाँ होगा या फिर यहाँ होगा, ठीक है। एंड 40 mm बिहाइंड एच पी यानी कि ये वाला क्वाड्रेंट आ गया थर्ड अपना, ठीक है, तो थर्ड में आ गया तो 40 mm अपना बिहाइंड है, यानी कि ये 40 है और ये 30 है। टॉप व्यू क्या बनेगा, टॉप से देखेंगे तो ये वाली प्रोजेक्शन यहाँ बनेगी एक्स वाई लाइन पे, इसको रेफरेंस लाइन बनते हैं, और इसको हम लोग यहाँ रोटेट कर देंगे क्लॉकवाइज, तो ये यहाँ पे आ जाएगी अपनी लाइन जो होगी हमारी, ये वाली लाइन यहाँ ऐसे बनेगी और यहाँ आ जाएगी, और कितना आएगी यहाँ पे 40 आ जाएगी, क्योंकि ये 40 था ये 40 था, रोटेट होके ये कितना आएगा 40, यानी कि 40 एम एम अबव, ठीक है। टॉप व्यू का बनना हमारा 40 M M above X Y line, यानी कि 40 एम एम अबव, अबव यानी कि option number C the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, the front view of a point is 50 M M above the reference line, ठीक है, ये रेफरेंस लाइन होगी मेरी, और यहाँ से कोई पॉइंट है, ठीक है, पॉइंट ये कोई मान लिया, और ये 50 एम एम अबव है यहाँ से, and top view is 20 M M below the front view, ठीक है, तो हमारा जो आपका टॉप व्यू है वो 20 एम एम बिलो है फ्रंट व्यू के, और फ्रंट व्यू कहाँ था हमारा, ये रहा, यानी इससे 20 एम एम नीचे हमारा क्या है, फ्रंट व्यू है। कौन सा व्यू है, फ्रंट व्यू है। ध्यान रखना लैंग्वेज को बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से पकड़ना है। यहाँ ये तो ठीक है कि फ्रंट व्यू जो हमारा 50 M M above reference line है, ठीक है, लेकिन जो हमारा टॉप व्यू है वो 20 एम एम बिलो है, बिलो किसके, फ्रंट व्यू के, यानी कि इसके बिलो है 20 एम एम, ठीक है, यानी कि ये 30 बचा, यानी कि एक्स वाई लाइन से ऊपर दो चीज़ बन रही है, एक टॉप व्यू बन रहा है हमारा एंड फ्रंट व्यू बन रहा है। तो टॉप व्यू फ्रंट व्यू ऊपर किसमें केस में बनते हैं, ये बनते हैं हमारे सेकंड क्वाड्रेंट केस में, यानी कि ठीक है सेकंड क्वाड्रेंट में, ओके, यानी कि सेकंड एंगल प्रोजेक्शन मेथड में। ओके, यानी कि आपका option number C is the right answer. ठीक है, आपको क्वेश्चन को बहुत बारीकी से पढ़ना है और ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं एग्जाम्स में। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, the elevation of a point is 40 M M above reference line. ये एक्स वाई हो गई, ये कोई पॉइंट हो गया, ये पॉइंट फोर्टी एम एम ऊपर है यहाँ से, ये कोई पॉइंट बना लिया, ठीक है। And the plan is 50 M M below reference line, यहाँ रेफरेंस लाइन से बोलिए। और आपका ये आपका क्या है हमारा, ये हमारा फ्रंट व्यू है, ये हमारा टॉप व्यू है, ठीक है। तो आपको बताना ये कितना फिफ्टी एम एम, ठीक है। तो ये किस क्वाड्रेंट में आता है, फ्रंट व्यू ऊपर टॉप व्यू नीचे, तो ये आता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो आपको पहले आके मेरा जो प्रोजेक्शन वाला थ्योरी वाला लेक्चर है वो देखना है अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, the elevation of a point is forty M M above reference line, ठीक है। रेफरेंस लाइन हम अपनी बना ली, कोई भी पॉइंट बना लिए, ठीक है। मैं आपको बड़ा शो कर रहा हूँ, ठीक है। ये कितना है यहाँ से फोर्टी एम एम अबव, कौन सा है एलिवेशन, यानी कि फ्रंट व्यू अपना, okay. And the plan is fifty M M below, यहाँ से fifty M M below reference line की, यानी कि fifty M M below reference line की टॉप व्यू। तो ये कौन सा क्वाड्रेंट में बनता है, फ्रंट व्यू ऊपर और टॉप व्यू नीचे, तो ये बनता हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो ये जो हमारा होता है ये आपका फ्रंट व्यू, ये हमारा हॉरिजॉन्टल से कितना डिस्टेंस ऊपर है वो शो करता है, यानी कि forty M M above H P, यानी कि forty M M above H P यानी कि बी हो गया, ठीक है। और ये जो हमारा आपका टॉप व्यू शो करता है ये वर्टिकल से डिस्टेंस शो करता है हमारा, कि वर्टिकल से कितना बिहाइंड है या इन फ्रंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ये फर्स्ट क्वाड्रेंट पे यानी कि इन फ्रंट है, इन फ्रंट कितना है फिफ्टी एम एम, ठीक है, यानी कि fifty M M in front of V P, यानी कि सेकंड एंड थर्ड किस में आ रहा है, सेकंड एंड थर्ड, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, if a line is parallel to both H P and V P its true length will be seen. देखिए ये मैंने आपका क्वाड्रेंट बना दिया, ठीक है। एक लाइन है ये रही, ये इसके भी पैरेलल आएगी और इसके भी पैरेलल आएगी, तो इसकी जो ट्रू लेंथ है, जो एक्चुअल लेंथ है वो कहाँ पे दो शो होगी, तो वर्टिकल प्लेन में भी शो होगी और आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन में भी शो होगी, यानी कि टॉप व्यू और फ्रंट व्यू दोनों में शो होगी, यानी कि both front view and top view, ठीक है, यानी कि option number D the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, for the given orthographic projection what will be the position of point with respect to planes of projection, ठीक है। तो आपका यहाँ पे एक्स वाई से ऊपर दोनों क्वाड्रेंट बन रहे हैं, यानी कि टॉप व्यू और फ्रंट व्यू दोनों ऊपर बन रहे हैं, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में बनता है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट में बनता है, किसमें, सेकंड में बनता है। ओके, यानी कि option number C the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, State the position of a point if both the views lies on the reference line. अगर दोनों व्यू हमारे top view front view reference line पे शो हो रहे हैं, इसका मतलब वो एच पी और वी पी दोनों में, यानी कि वो इस तरह है आपका, ठीक है, ये आपका प्लेन है, तो पॉइंट आपका यहाँ है। आप इधर से देखोगे तब भी एक्स वाई लाइन पे शो होगा, ऊपर से देखोगे तब भी एक्स वाई लाइन पे शो होगा, यानी कि point is situated in H P and V P, यानी कि option number A is the right answer according to the question. ठीक है, आपको इमेजिन करना है, पूरा इमेजिन कर लोगे आप तो आपसे सारे जो क्वेश्चन है आराम से बन जाएंगे। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, the front view of a point is 50 M M above reference line. ठीक है, ये रेफरेंस लाइन हो गई, ठीक है, ये 50 एम एम अबव है हमारा कौन सा फ्रंट व्यू है, okay, and top view is 20 M M below the front view, और जो फ्रंट व्यू है उससे नीचे 20 एम एम नीचे क्या हमारा टॉप व्यू है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें ऊपर बन रही है, ऊपर बन रही है यानी कि आपका top view and front view आपके एक्स वाई के ऊपर बन रही है, और दोनों चीज़ें ऊपर बन रही है, इसका मतलब क्या है, वो कौन सा क्वाड्रेंट है, तो, तो वो हमारा सेकंड क्वाड्रेंट है, यानी कि option number C the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन अपना, a point whose elevation is above the reference line, यानी कि एक्स वाई है उसका जो एलिवेशन है रेफरेंस लाइन के ऊपर है, इज प्रोबेबली सिचुएटेड इन। देखिए मैं आपको पूरा फिर से बना के दिखाता हूँ, ठीक है। A point whose elevation is above the reference line, तो अबव कहाँ होगा, पॉइंट यहाँ होगा या यहाँ होगा, तो अबव रेफरेंस लाइन इसके ऊपर तभी होगा, ठीक है, यानी कि फर्स्ट और सेकंड इन दोनों में से कोई भी एक हो सकता है, यानी कि फर्स्ट भी या सेकंड भी या ऑप्शन सी में दोनों का आंसर दे रखा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों में से कोई भी हो सकता है या फिर दोनों। ओके, अगर एक दे रखा होता है ये, अ, फर्स्ट या सेकंड में तो उसको लगा दे, दोनों दे रखे हैं तो दोनों लगा दिए। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन अपना, if top view of a line is a point, if top view of a line, एक लाइन की बात कर रहा है ध्यान रखना, is a point, its front view is. देखिए ये मैंने बना लिया क्वाड्रेंट फिर से, ठीक है, और यहाँ एक लाइन है इस तरह, टॉप व्यू देखूंगा तो ये मुझे एक पॉइंट की तरह दिखेगी यहाँ पे हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, और फ्रंट व्यू देखूंगा अगर मैं तो ये मुझे एज इट इज दिखेगी जैसा इसका, अ, डायमेंशन है, तो perpendicular to X Y plane, हाँ परपेंडिकुलर तो होगी। अपरेंट लेंथ यानी कि जो एक्चुअल लेंथ से हट के लेंथ होती है उसको अपरेंट लेंथ बोलते हैं, ठीक है, अ, तो अपरेंट लेंथ तो नहीं दिखेगी हमको, एक्चुअल लेंथ दिखेगी यानी कि ट्रू लेंथ दिखेगी। तो ऑप्शन नंबर बी को देखते हैं, perpendicular to X Y and of true length, यानी कि हाँ option number B the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन अपना, The point at which the line intersect with vertical plane extend if necessary is known as. जिस प्लेन को कट करती है वो उसी टाइप का ट्रेस होता है। अब वर्टिकल प्लेन को इंटरसेक्ट कर रही है तो वो वर्टिकल ट्रेस है, यानी कि आपका option number B the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, if a square plane is kept perpendicular to both the horizontal and vertical planes, its true shape is seen. ठीक है, आपको इमेजिन करना है, ठीक है, हर बार आपको इमेजिन करना है, मैं हर, हर बार आपको बना के दिखा रहा हूँ। ये मैंने मान लिया ये प्लेन है मेरा इस तरह, ठीक है, यहाँ से ये बना हुआ है, ये इसके भी 90 है और इसके भी 90 है, ठीक है। तो इसकी जो ट्रू शेप है, ट्रू कैसा है, ये रेक्टेंगुलर है, तो ट्रू शेप कहाँ से दिखेगी, इधर से दिखेगी तो एक लाइन दिखेगी, ऊपर से देखूंगा टॉप व्यू से तब भी एक लाइन दिखेगी, इस साइड से देखूंगा साइड व्यू से तब मुझे इसकी शेप दिखेगी, क्योंकि उसने क्या बोला है, उसकी शेप की बात कर रहा है, ट्रू शेप। उसकी ट्रू शेप कहाँ दिखेगी मुझे, साइड से दिखेगी, और साइड से दिखेगी तो किस प्लेन पे दिखेगी, तो इस वाले प्लेन पे दिखेगी, साइड वाले। और इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं प्रोफाइल प्लेन, ठीक है, यानी कि पीपी, यानी कि option number C the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। If both top and front view of a plane are straight line, ठीक है, अगर मैं, अ, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं फिर से, ठीक है, आपका टॉप व्यू और फ्रंट व्यू दोनों स्ट्रेट लाइन है, तो उसकी बात करें ट्रू शेप will be, तो फिर वही बात आ गई क्योंकि ये प्लेन की बात कर रहा है तो प्लेन होगा टू डी, टू डी यानी कि कोई भी रेक्टेंगुलर या फिर कोई भी स्क्वायर होगा। ओके, तो उसकी ट्रू शेप फिर से कहाँ पे दिखेगी अपने को, इस वाले प्लेन पे, जो कौन सा हमारा प्रोफाइल प्लेन, यानी कि option number C the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है orthographic projection represent three dimensional objects in. जो थ्री डी ऑब्जेक्ट होता है तो ऑर्थोग्राफिक में हम लोग टू डी में रिप्रेजेंट कर पाते हैं, ठीक है, लेकिन आइसोमेट्रिक में क्या होता है उसको थ्री डी में रिप्रेजेंट करते हैं लेकिन वन व्यू में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो हम लोग किस में रिप्रेजेंट करते हैं, टू डी, यानी कि option number B the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, in orthographic projection the projection lines are dash to the projection plane. ठीक है, ऑर्थोग्राफिक में जो प्रोजेक्शन लाइन होती है वो प्रोजेक्शन प्लेन के परपेंडिकुलर यानी कि 90 डिग्री होती है, 90 डिग्री यानी कि ऑर्थो होती है, ऑर्थो यानी कि option number B the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, The two ways of drawing orthographic projection are, तो हम लोग ये चार क्वाड्रेंट होते हैं तो हम लोग फर्स्ट एंड थर्ड को प्रेफर करते हैं, ठीक है। और इंडिया में फर्स्ट होता है, अमेरि-, अमेरिका में अदर कंट्री में हमारा जो एक आध दो कंट्री है वहाँ थर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। यानी कि फर्स्ट एंड थर्ड किसमें आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। First angle and third angle projection method, okay, यानी कि option number B the right answer, okay. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, the number of principal views are, तो जो प्रिंसिपल व्यू मैंने आपको बताए थे अपने पिछले लेक्चर में वो कितने होते हैं, सिक्स होते हैं। कैसा, एक टॉप व्यू होता है, एक फ्रंट व्यू होता है, एक साइड व्यू होता है, लेफ्ट हैंड साइड व्यू, एक होता है राइट हैंड साइड व्यू होता है, एक होता है बॉटम व्यू होता है, एक रियर व्यू होता है। तो ये सिक्स व्यू होते हैं, ये सिक्स प्रिंसिपल व्यूज होते हैं, यानी कि option number D the right answer according to the question, okay. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, the side view of an object is shown on plane. तो साइड व्यू किस पे शो करते हैं हम लोग, प्रोफाइल प्लेन पे, यानी कि option number A the right answer, okay. और वर्टिकल प्लेन पे क्या शो करते हैं हम लोग, वर्टिकल प्लेन पे शो करते हैं हम लोग फ्रंट व्यू, ठीक है। हॉरिजॉन्टल प्लेन पे क्या शो करते हैं हम लोग, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे शो करते हैं टॉप व्यू, ओके। तो यहाँ पे ये लेक्चर कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जितना आप शेयर करेंगे उतना हम लोग मोटिवेट होंगे और उतने अच्छे लेक्चर्स आपके लिए लेके आते रहेंगे, ओके। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be happy, keep learning and keep smiling.